Phenon, Taxon and Category. इस मॉड्यूल के अंदर हम ये जो तीन टर्म्स हैं जिसके अंदर Phenon, Taxon और Category है, इनके अंदर क्या डिफरेंस है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली जो टर्म है Phenon. Phenon को हम कैसे डिफाइन करते हैं? A term used for different forms or phenotypes that may occur within a single population. इसका मतलब ये है कि जो Taxon है ये एक पॉपुलेशन के अंदर जो डिफरेंट फॉर्म्स मौजूद हैं उनको कहते हैं। मसलन एक जो पॉपुलेशन है उनके अंदर तमाम इंडिविजुअल एक जैसे नहीं होते, although they belong to the same species, लेकिन उनके अंदर मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस मौजूद होते हैं, उनके अंदर डिफरेंट वैरायटीज हो सकती हैं जिनको हम सब स्पीशीज कह सकते हैं। तो एक पॉपुलेशन के अंदर जो डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म्स हैं, जो डिफरेंट मॉर्फ्स हैं, डिफरेंट वैरायटीज हैं, इनको हम Phenon कहते हैं। ये जो डिफरेंसेस होते हैं ये मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंसेस होते हैं। अब इसके अंदर जो डिफरेंसेस हैं ये सेक्सेस के अंदर भी हो सकते हैं, ये एज स्टेजेस के ऊपर भी हो सकते हैं। मसलन एक इंसेक्ट के मुख्तलिफ लाइफ स्टेजेस के ऊपर जो मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म्स हैं वो डिफरेंट हो सकती हैं। इसी तरीके से सीजनल वेरिएशंस हो सकती हैं। एक इंसेक्ट मुख्तलिफ सीजन्स के अंदर डिफरेंट मॉर्फोलॉजी के अंदर हमें नजर आता है, तो ये भी Phenon के अंदर है। इसी तरीके से मॉर्फ जो डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स हैं किसी एक स्पीशीज की जो कि एक पॉपुलेशन के अंदर मौजूद होती हैं। अब Phenon की जो टर्म है इसको पहली दफा कैंप एंड गिली ने 1943 के अंदर इस्तेमाल किया। इनके मुताबिक Phenon क्या है? Phenotypically homogeneous sample at the species level. Phenotypically homogeneous sample at species level, ये जो डेफिनेशन थी ये कैंप और गिली ने 1943 के अंदर फर्स्ट टाइम इस्तेमाल की। उसके बाद स्नीथ एंड सोकल ने 1973 के अंदर भी इस टर्म का इस्तेमाल किया। उसके बाद जो Taxon है, सिम्पसन्स ने 1961 के अंदर Phenon को कैसे डिफाइन किया? A group of real organisms, a group of real organisms recognized as a formal unit at any level of hierarchical classification. ये जो डेफिनेशन थी ये सिम्पसन्स ने 1961 के अंदर दी।
इसके मुताबिक a taxon is any rank, ये कोई भी रैंक हो सकता है। अब जो Taxon है इसको दूसरे वर्ड्स के अंदर हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? A taxon is any rank that is considered sufficiently distinct by the taxonomist to be formally recognized and assigned to a definite category. यानी ऐसा रैंक जो कि सफिशिएंटली डिफरेंट हो, जिसको टैक्सोनॉमिस्ट ने रिकॉग्नाइज किया हो और उसको उन्होंने डिफरेंट कैटेगरी के अंदर रखा हो। अब यहाँ पे इसके दो एस्पेक्ट्स हैं। फॉर एग्जांपल, एक जो स्पीशीज है, स्पीशीज को हम Taxon नहीं कह सकते क्योंकि जो स्पीशीज है वो एक कैटेगरी है। जबकि अगर हम रोबिन्स की बात करते हैं, रोबिन एक ग्रुप है बर्ड्स का, तो ये जो बर्ड्स का ग्रुप है ये एक Taxon है। तो जो स्पीशीज जो स्पीशीज है वो Taxon नहीं है, वो एक कैटेगरी है। जबकि रोबन्स जो कि एक ग्रुप है बर्ड्स का, इसको हम Taxon कहते हैं। उसके अलावा taxon must be formally recognized by the taxonomist. For example deme, deme से क्या मुराद है? एक पॉपुलेशन के अंदर एक ऐसा ग्रुप जो कि मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हो। आमतौर पर जिस तरह से एक पॉन्ड है, एक पॉन्ड के अंदर एक पॉपुलेशन मौजूद है, लेकिन वहां पे लोकल पॉपुलेशंस बन गई हैं। ये जो लोकल ग्रुप्स हैं इनको हम डीम कहते हैं। उसके अलावा geographical isolates within a species become taxa only at subspecies level. अब यहां पे दो कैटेगरीज हैं, एक इसका हायर टैक्सा है और एक इसका लोअर टैक्सा है। हायर टैक्सा जो कि Taxon की एग्जांपल है, इसके अंदर थ्रशेस, बर्ड्स और वर्टिब्रेट्स आते हैं, ये एक हायर लेवल है। जबकि अगर हम लोअर टैक्सा लेवल की बात करें तो इसके अंदर रोबिन्स या ब्लू बर्ड्स। मसलन जब हम ब्लू बर्ड्स की बात करते हैं तो ब्लू बर्ड एक ग्रुप है मुख्तलिफ बर्ड्स का जो कि देखने में ब्लू होते हैं। इसी तरीके से जो रोबिन्स हैं, रोबिन्स भी एक ग्रुप है बर्ड्स का। जबकि कैटेगरी क्या है, कैटेगरी को हम कैसे डिफाइन करते हैं? Category is any rank or level in hierarchical classification, a class whose members are all taxa. मसलन अगर हम कैटेगरी की बात करें तो जिस तरह हमने कहा एक स्पीशीज जो है ये एक कैटेगरी है, हमने क्लास एक कैटेगरी है, फाइलम एक कैटेगरी है, तो Phenon जो है ये डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म्स हैं, जबकि जो Taxon है ये एक ग्रुप है होमोजेनियस ऑर्गेनिजम्स का, जबकि जो Category है ये एक रैंक है या फिर एक लेवल है इन हायरार्किकल क्लासिफिकेशन सिस्टम। जैसा कि स्पीशीज के बारे में हमने कहा कि स्पीशीज एक Taxon नहीं है बल्कि ये एक Category है।